दोस्तों, 16 मई 2022 Chandra Grahan बना दुर्लभ महाशुभ संयोग, ये छह राशियां होंगी करोड़पति। जी हाँ दोस्तों, इस बार 16 मई को लगने वाले साल के पहले Chandra Grahan से इन छह राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस बार लगने वाला Chandra Grahan इन छह राशि वालों के लिए बड़ा ही शुभ फलदायी रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इस Chandra Grahan के प्रभाव से इन छह राशि वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और इन छह राशि वालों को अपने जीवन में मिलने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे इन छह राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वे खुश नसीब और भाग्यशाली छह राशियां कौन सी है जो कि 16 मई को लगने वाले साल के प्रथम Chandra Grahan के प्रभाव से करोड़पति होने वाली है। ये छह राशि वाले मालामाल होने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं खुशनसीब और भाग्यशाली छह राशि वालों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो उन छह राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, इस वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। चलिए दोस्तों, बात करते हैं उन छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि 16 मई को लग रहे साल के प्रथम Chandra Grahan के प्रभाव से करोड़पति होने वाली है। ये छह राशि वाले मालामाल होने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ग्रहण की घटना धार्मिक और वैज्ञानिक नजरिए से बहुत ही खास मानी जाती है। धार्मिक पहलू से ग्रहण की घटना को शुभ नहीं माना जाता, जबकि वैज्ञानिक नजरिए से यह एक खगोलीय घटना मात्र है। इस वर्ष कुल मिलाकर दो Chandra Grahan होंगे। हिंदू पंचांग के अनुसार Chandra Grahan का जीवन में बहुत ही महत्व है। ऐसी मान्यता है कि ग्रहण के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए और ऐसे में भगवान की भी पूजा नहीं की जाती। हिंदू पंचांग के अनुसार साल 2022 का प्रथम Chandra Grahan 16 मई 2022 दिन सोमवार को लगेगा। Chandra Grahan का सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव लोगों के जीवन पर देखा जा सकता है। इस Chandra Grahan का प्रभाव सभी 12 राशियों पर अलग-अलग पड़ेगा।
जी हाँ दोस्तों, साल 2022 का पहला चंद्र ग्रहण 16 मई 2022 दिन सोमवार को वृश्चिक राशि में लगेगा। इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव सभी राशियों पर पड़ेगा। भारत के समय के अनुसार 16 मई 2022 दिन सोमवार को चंद्र ग्रहण सुबह आठ बजकर उनसठ मिनट से लेकर सुबह के दस बजकर तीस मिनट तक रहेगा। यह पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा। भारत में इस चंद्र ग्रहण की दृश्यता शून्य होगी, इसलिए इसका सूतक काल नहीं लगेगा और इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। साल 2022 का पहला चंद्र ग्रहण भारत में नजर नहीं आएगा, इसलिए इसका सूतक काल प्रभावी नहीं होगा। लेकिन दक्षिणी पश्चिमी यूरोप, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका के कई हिस्सों, प्रशांत महासागर, अटलांटिक और अंटार्कटिका में यह दिखाई देगा। लेकिन इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव सभी राशियों पर देखा जा सकता है। साथ ही साथ ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को कौन-कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए, आइए बता देते हैं। गर्भवती महिलाएं चंद्र ग्रहण के दौरान क्या करें? गर्भवती महिलाओं को ग्रहण काल के दौरान घर के अंदर रहना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान जागते रहना चाहिए और पूजा पाठ या मंत्रों का जाप करते रहना चाहिए। ग्रहण समाप्त होने के बाद चंद्र ग्रहण के दुष्परिणामों से बचने के लिए उन्हें स्नान अवश्य करना चाहिए। घर के अंदर के किरणों से बचने के लिए खिड़कियों को मोटे पर्दे से ढकना सुनिश्चित करें और साथ ही साथ गर्भवती महिलाएं ग्रहण काल के दौरान क्या ना करें। गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये वर्जित माना जाता है। हालांकि भोजन करने से पहले वह एक काम यह कर सकती है कि जो भी आप भोजन करें उसमें एक तुलसी का पत्ता डालें। ध्यान रखें, तुलसी का पत्ता आपको चंद्र ग्रहण के पहले ही तोड़ के रखना है। जो भी खाना बनाए उसमें एक तुलसी का पत्ता आपको डाल देना है। फिर आप भोजन ग्रहण करें। ऐसा करने से चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके और आपके शिशु के ऊपर नहीं पड़ेगा। हालांकि गर्भवती महिलाओं को अपने बच्चे के स्वास्थ्य को लेकर अगर आप भोजन करते हैं तो आपको अपने भोजन में तुलसी का पत्ता अवश्य ही डालना है। और ग्रहण काल के दौरान आप भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें। निरंतर महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते रहे। भगवान विष्णु जी के मंत्रों का जाप करते रहे।
इससे आपके और आपके शिशु के ऊपर Chandra Grahan का कोई भी अशुभ प्रभाव नहीं पड़ेगा। साथ ही साथ आपको तेज धार वाली वस्तुएं जैसे कैंची, चाकू, पिन आदि के उपयोग से बचना चाहिए। इससे जन्म दोष हो सकता है और आपके शिशु पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। ध्यान रखें कि ग्रहण काल के दौरान कोई भी धारदार वस्तुएं, कोई भी नुकीली चीज आप ना छुए, इससे बचे। जी हाँ दोस्तों, बात कर लेते हैं उन छह खुश नसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि 16 मई को लग रहे साल के प्रथम Chandra Grahan के प्रभाव से करोड़पति होने वाली है। ये छह राशि वाले अब धन से मालामाल होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जिन छह खुश नसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं, उन छह खुश नसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि है वो राशि है मेष राशि। जी हाँ दोस्तों, Chandra Grahan का प्रभाव मेष राशि वालों पर बहुत ही शुभ रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ग्रहण के शुभ प्रभाव के कारण मेष राशि वालों की आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। मेष राशि वालों की आर्थिक स्थिति अच्छी होगी। साथ ही साथ इन्हें कार्य क्षेत्र में तरक्की मिलने की संभावना है। कार्य क्षेत्र में मेष राशि वालों की जमकर तारीफ की जाएगी। नौकरी के साथ जो लोग व्यवसाय में रुचि रखते हैं उनके लिए भी Chandra Grahan शुभ रहेगा। यदि आप किसी नए कार्य को शुरू करने के लिए विचार कर रहे हैं तो समय आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। साथ ही साथ यदि आपका कोई कर्ज चल रहा है, उस कर्ज से आपको छुटकारा मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको अब मनचाही नौकरी मिलने वाली है। साथ ही साथ नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग है। घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। मेष राशि वालों, कहना गलत नहीं होगा, यह Chandra Grahan आपके लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में दूसरी जो राशि आती है वो है तुला राशि। जी हाँ दोस्तों, तुला राशि वालों को बता दें कि ये Chandra Grahan आपके लिए अत्यंत शुभ रहने वाला है। इस दौरान आपके पास नौकरी के नए अवसर आ सकते हैं। इस दौरान धन की वृद्धि के भी संभावना है। तुला राशि वालों, इस ग्रहण के दौरान आपकी आर्थिक स्थिति और मजबूत होगी। Chandra Grahan के दौरान जो भी आपके कार्य रुके हुए थे वो पूर्ण होंगे।
आपको चारों तरफ से अब लाभ ही लाभ मिलने वाला है। आपको किसी बड़े कार्य में सफलता मिलने से अपार धन की प्राप्ति की संभावना बन रही है। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, जो भी आपके रुके हुए कार्य थे वे अब आपको समय पर पूरे होते नजर आने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको अब मनचाही नौकरी मिलने वाली है। साथ ही साथ जो लोग विदेश में जाकर पढ़ाई या नौकरी करने का सपना देख रहे हैं तो वे सपना भी इनका अब जल्द पूरा हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ आप नया वाहन और नया घर खरीद सकते हैं। तुला राशि वालों, कहना गलत नहीं होगा, यह चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होने वाला है। चारों तरफ से आपको खुशियाँ ही खुशियाँ मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है कुंभ राशि। जी हाँ दोस्तों, कुंभ राशि वालों को बता दें कि इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव आपके ऊपर शुभ देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, कुंभ राशि वालों को बता दें कि आपको कार्य क्षेत्र में ना सिर्फ आर्थिक तरक्की मिलेगी बल्कि पदोन्नति होने की भी संभावना है। इस दौरान कुंभ राशि वाले जातकों के पास आय के नए नए स्रोत बनेंगे, निवेश से मुनाफा होगा। यह समय आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होने वाला है। जिसमें भी आप निवेश करेंगे उसमें आपको अपार वृद्धि होगी, लाभ होगा। साथ ही साथ ग्रहण काल के दौरान आप कार्य संबंधित यात्राओं पर भी जा सकते हैं और ये यात्रा आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से लाभ देने वाली रहेगी। नौकरी पेशा जातकों को पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग बन रहे हैं। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। आपको चारों तरफ से खुशियाँ ही खुशियाँ मिलने वाली है। जो भी आपके रुके हुए कार्य है वो अब समय पर पूरे होने वाले हैं। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। इस दौरान आपके कई काम बनेंगे। यात्राओं से आपको लाभ होने के आसार है। बिजनेस वाले लोगों के लिए यह चंद्र ग्रहण बहुत ही शुभ फलदायी साबित होगा। कार्य क्षेत्र में आपका यश बढ़ेगा। यह कहना गलत नहीं होगा कि कुंभ राशि वालों, यह चंद्र ग्रहण आपके लिए बहुत ही लाभप्रद रहने वाला है। इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपको चारों तरफ से खुशियाँ ही खुशियाँ मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अब अगली राशि है वो है कन्या राशि। जी हाँ दोस्तों, कन्या राशि वालों को बता दें कि ये चंद्र ग्रहण आपके लिए बहुत ही लाभप्रद रहने वाला है।
आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ही अच्छी होने वाली है। साथ ही साथ आपको इस ग्रहण काल के दौरान कुछ सावधानियां भी रखनी होगी, जैसे आप किसी पर भी आंख बंद करके विश्वास ना करें, अन्यथा आपके साथ धोखा हो सकता है। लेकिन आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण आर्थिक दृष्टिकोण से आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आने की संभावना है। आपके कई अधूरे कार्य बनेंगे। इस दौरान किए गए सारे कार्य आपके सफल होंगे। इस दौरान की गई सारी यात्राएं आपके लिए लाभप्रद साबित होगी। व्यापार से जुड़े लोगों के लिए यह ग्रहण बहुत ही शुभ रहने वाला है। प्रॉपर्टी में निवेश करने के लिए समय अच्छा रहेगा और ऐसा करना इस समय आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। संतान पक्ष से कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकता है। कहना गलत नहीं होगा कन्या राशि वालों, यह चंद्र ग्रहण चारों तरफ से आपके लिए खुशियों की सौगात लेकर आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में अब अगली जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। जी हाँ दोस्तों, वृश्चिक राशि वालों को बता दें कि यह चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत शुभ फलदायी साबित होगा। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। सरकारी क्षेत्र से मुनाफा होगा। विदेश में नौकरी प्राप्त करने के लिए संभावना बन रही है। ग्रहण काल के दौरान आप जितना हो सके भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें, जिससे आपको शुभ परिणामों की प्राप्ति होगी। व्यवसाय के दृष्टिकोण से भी यह समय सही साबित होगा। अगर कोई नया डिसीजन लेना चाहते हैं तो वे आप ले सकते हैं। कार्य क्षेत्र में लाभ होने की संभावना बन रही है। नौकरी में कई अच्छे अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। साझेदारी के कामों में मुनाफा मिलने की उम्मीद है। इस अवधि में आपके कार्य क्षेत्र में आप एक अलग पहचान बनाने में सफल होंगे। इस दौरान लिए गए आपके निर्णय सही साबित होंगे। चारों तरफ से आपको सफलता मिलती नजर आएगी। वृश्चिक राशि वालों, इस दौरान आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। चारों तरफ से आपको आर्थिक लाभ होने के संकेत नजर आ रहे हैं। आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। कहना गलत नहीं होगा वृश्चिक राशि वालों।
कि ये Chandra Grahan आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो आखिरी राशि है वो है वृषभ राशि। जी हाँ दोस्तों, वृषभ राशि वालों को बता दें कि यह Chandra Grahan आपके लिए अत्यंत शुभ फलदायी साबित होगा। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। साथ ही साथ जो भी आपके रुके हुए कार्य है वो अब समय पर पूर्ण होंगे। इस दौरान लिया गया कोई भी निर्णय सही साबित होगा। इस दौरान की गई सारी यात्राएं आपको आर्थिक लाभ देने वाली साबित होगी। व्यापार से जुड़े जातकों के लिए यह ग्रहण बहुत ही शुभ साबित होगा। प्रॉपर्टी में निवेश करने के लिए समय आपके लिए अच्छा है। साथ ही साथ अगर आप विद्यार्थी है तो समय आपके लिए अच्छा है। परीक्षाओं में आपको सफलता प्राप्त होगी। पढ़ाई में मन लगेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, नौकरी में अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। साझेदारी के कामों में मुनाफा होगा। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। चारों तरफ से आपको अब खुशियाँ ही खुशियाँ मिलने वाली है। आर्थिक लाभ इस Chandra Grahan के प्रभाव से आपको मिलने वाला है। कहना गलत नहीं होगा वृषभ राशि वालों, इस Chandra Grahan के प्रभाव से आपको आर्थिक लाभ मिलने वाला है, जिससे आपके खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा। जी हाँ दोस्तों, यह छह राशि वाले अब Chandra Grahan के प्रभाव से करोड़पति होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, यह Chandra Grahan इन छह राशि वालों के लिए अत्यंत लाभकारी साबित होगा। जी हाँ दोस्तों, इन छह राशि वालों को Chandra Grahan के प्रभाव से धन लाभ होने वाला है। इनकी किस्मत अब चमकने वाली है और ये छह राशि वाले लोग अब धन से मालामाल होने वाले हैं, जिससे इन छह राशि वालों का जीवन अब बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट में ज़रूर लिखें जय माँ लक्ष्मी। धन्यवाद।